Hello guys, good morning, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सभी? तो गाइस देखिए सुबह के साढ़े नौ बज रहे, बेबी उठ चुकी है, बेबी ने अपना मिल्क वगैरह ले लिया है। उसके बाद गाइस मैं बेबी के साथ थोड़ा खेलूँगी क्योंकि बेबी ना बोर हो रही है, तो मैं थोड़ी देर इसके साथ खेलूँगी, बेबी को हंसाऊँगी और बेबी की ना चोटी वगैरह कर दूँगी। आदित्य सो रहा है, जैसे आदित्य उठेगा हम निकलेंगे नानी के घर, क्योंकि यहाँ पर ना बहुत गर्मी हो रही है, बहुत भयानक वाली गर्मी हो रही है गाइस। तीन दिन से इतनी गर्मी होती है कि सर में दर्द हो जाता है। तो हम आ गए हैं मम्मी के घर और हम नाश्ता कर रहे हैं। देखिए नाश्ता में गाजर है, खीरे है, टमाटर है, ऑमलेट है और आलू सोयाबीन की सब्जी है। तो हम सब इसी में मिलकर ना नाश्ता करेंगे, हम सब कोई, तो हमारा नाश्ता हो जाएगा। उसके बाद गाइस क्या बताऊँ, ये वाली जो नाश्ता है ना बहुत मुझे पसंद है और हमेशा तो नहीं कर पाते हैं लेकिन कभी-कभी कर लेते हैं, क्योंकि हमेशा मुझे ना नाश्ते से होता नहीं है, मुझे रोटी वगैरह चाहिए जैसे कि पराठे वगैरह। तो ये ना बहुत अच्छी लगी थी, मम्मी बोले कि चलो इसी का आज ना नाश्ता कर लो तुम लोग, तो हमने कहा ठीक है कोई बात नहीं। तो ये तो वैसे बहुत ही हेल्दी नाश्ता होगा। उसके बाद देखिए नानी और मौसी जो है यहाँ पे पत्ते को ना जला रहे हैं, जैसे कि आते जाते ये जो रास्ता है ना हमारा रास्ता है, यहाँ पे ढेर सारे पत्ते इकट्ठे हो गए, तो मम्मी वही जला रही है। तो सारे पत्तों को ना मम्मी इकट्ठा करेगी, उसके बाद जलाएगी। और, और जहाँ पर नानी होती है ना तो आदित्य भी पीछे पीछे लगा ही होता है। तो यहाँ पे देख लीजिए मेरी मम्मी कैसे कर रही है, पत्ते को इकट्ठा कर रही है लकड़ी के मतलब सहायते से। और गाइस हम लोग ना अब आ, निकले हुए कहीं बाहर जा रहे, जैसे कि शॉप में मैं और मेरी छोटी बहन। तो हम आपको आगे वीडियो में मिलेंगे ही। तो हमें ना कुछ सामान वगैरह लेना है, जैसे कि मिल्क वगैरह, बिस्किट, और तो बहन ने भी कुछ सामान ले लिया है। तो चलिए ना मैं ना आपको ना धान दिखा देती हूँ। जब ये धान खेतों में हो रही थी ना छोटे-छोटे, तभी मैंने आप लोगों से कहा था कि ये धान जब पकेगी तब की भी वीडियो जो है मैं आप लोगों से शेयर करूँगी। तो देखिए धान पक चुकी है, कितनी बढ़िया से पक चुकी है। बहुत ज़्यादा नहीं पकी है, शायद गर्मी से पक गई। तो हम लोग आ गए हैं शॉप में, तो यहाँ पे हम लोग कुछ सामान ख़रीदने ही आए थे, तो हम लोगों ने ले लिया, जैसे कि मिल्क वगैरह, और बहन कुछ ले रही है फ्रूट जैसा कुछ। तो उसके बाद गाइस हम निकल पड़ेंगे यहाँ से घर, क्योंकि टाइम भी हो रहा है लंच का। तो अब हम करेंगे लंच। लंच में मम्मी ने बनाया है सेम अंडा करी और पराठे वगैरह। और इसे ना गाइस कुछ कहते हैं ये आ, मतलब क्या तो कहते हैं इसे, नीर फर्नेस वगैरह कुछ कहते हैं, मुझे इसका अच्छा से नाम नहीं पता है, जब पता होगा तो बाद में मैं आप लोगों से शेयर करूँगी। तो हम लोग यहाँ पे लंच कर रहे हैं, तो आइए आप लोग भी हमारे साथ लंच कर लीजिए। अगर नहीं किया है तो आप लोग भी लंच कीजिए गाइस। और बताइए आप सभी कैसे हैं? तो मम्मी ने ना बहुत ही टेस्टी वाला अंडा करी बनाया हुआ है।
Hello guys, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सभी? तो गाइस देखिए पाँच तो गाइस बताइएगा कि आज का ना व्लॉग आप लोगों को कैसा लगा। ये मेरा आज का व्लॉग है, जो हमने क्या-क्या किया, कहाँ-कहाँ गए हम लोग, वो सारे मैंने वीडियो में शेयर किया है और आप लोगों ने देखा ही होगा। तो वीडियो पाँच बज गए हैं और इतनी ज़्यादा गर्मी है ना कि देखिए एक भी पत्ता नहीं हिल रहा है। देखिए कितनी गर्मी है, बिल्कुल सन्नाटा छाया हुआ है, एक भी हवा नहीं आ रही है। आप लोग देख लीजिए पूरा, देखिए एक पत्ते भी नहीं हिल रहे। देख लीजिए ये साइड में भी बहुत सन्नाटा छाया हुआ है, बहुत ज़्यादा गर्मी गाइस। इतनी सर में ना तेज़ी से दर्द हुई ना कि क्या बताऊँ मैं आपको। तो हम लोगों ने ना कुछ योगा किया जिससे सर दर्द ठीक होता है, तो मैंने भी वैसे ही ट्राई किया, तो हाँ मुझे थोड़ी सी आराम हो गई है। बहुत दोपहर में ना बहुत सर दर्द हो रही थी, पर मैंने हिम्मत जुटा के ना लंच वगैरह कर लिया, नहीं करती तो और ज़्यादा सर दर्द होता, इसलिए मैंने लंच वगैरह भी कर ली थी और इस वक्त थोड़ा अच्छा फील कर रही हूँ। तो गाइस वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपको अगली व्लॉग में। Okay friends, bye bye.